हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हूं आपके साथ Nitin Pal. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हम अपने लॉस्ट डाटा को कैसे रिकवर करेंगे। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारी pen drive में हमारा इंपॉर्टेंट डाटा जो है वो स्टोर होता है, लेकिन एक्सीडेंटली वो डाटा हमसे डिलीट हो जाता है या फिर किसी वजह से वो करप्ट हो जाता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगा जिससे आप उस deleted या फिर lost डाटा को रिकवर कर सकते हैं। एक सिंपल सा सॉफ्टवेयर है जिसको आप गूगल पे सर्च करेंगे और मेरी बताई हुई साइट से आप उसको डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद उसको हम कैसे रन करेंगे और अपना डाटा हमें कैसे रिकवर करना है, ये सारा प्रोसेस आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो ये सारा प्रोसेस जानने के लिए प्लीज मेरे वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखिएगा ताकि आप एक एक स्टेप को फॉलो कर सकें और इस प्रोसेस को सीख सकें, ताकि आप अपने lost डाटा को जो है वो रिकवर कर सकें। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर के गूगल क्रोम में आप गूगल को ओपन कीजिए। गूगल को ओपन करने के बाद इसमें आप लिखेंगे R E C U V A, Recuva लिखेंगे आप और उसको सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन आपने ये लिंक जो है फाइल हिप्पो डॉट कॉम की साइट से डाउनलोड करना है। जैसा ये मैं आपको दिखा रहा हूं, आपको फाइल हिप्पो डॉट कॉम से इस लिंक को डाउनलोड करना है। अब आप इसको सिंपली क्लिक करके यहाँ पे ग्रीन बटन से डाउनलोड कर लीजिए और ये आपकी जो है डाउनलोड डाउनलोड लोकेशन पे ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा जहाँ पे आप अपने डाउनलोड्स रखते हैं। तो मैं डेस्कटॉप पे रखता हूँ, तो मेरा जो ये है सॉफ्टवेयर ई एक्स ई फाइल जो है वो डेस्कटॉप पे जाके सेव हो जाएगी। देखिए छोटी सी फाइल है, ये हार्डली एक मिनट या डेढ़ मिनट में आपकी, उससे भी कम टाइम में जो है सेव हो जाएगी और आप इसको सिंपली वहाँ से इंस्टॉल करेंगे। देखिए मेरी फाइल डाउनलोड हो चुकी है, मैं इसको मिनिमाइज़ कर रहा हूँ। मिनिमाइज़ करने के बाद आपके डाउनलोड लोकेशन पे ये फाइल होगी। मेरे डेस्कटॉप में मैंने सेव की है, तो डेस्कटॉप पे देखिए सामने दिखाई दे रही है। इसको मैं सिंपली रन करूंगा, मीन्स इंस्टॉल करूंगा। सिंपली इसको रन करने के बाद ये अपना छोटा सा प्रोसेस लेगी और उसके बाद देखिए ये येलो बटन दबा के आप इसको जो है वो नेक्स्ट करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। जब ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो जाएगी फाइल आपकी, तो उसके बाद आपको जो यहाँ पे एक डेस्कटॉप पे शॉर्टकट बटन दिखाई दे जाएगा इसका रिकूवा सॉफ्टवेयर का। ये देखिए इधर आपको बटन ये दिखाई देने लग पड़ा है, रिकूवा का शॉर्टकट आपको डेस्कटॉप पे दिखाई दे रहा है। अब इसको हम सिंपली क्लिक करके ही इसको रन करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो मैंने pen drive अपने सिस्टम के साथ लगाई है उसमें कुछ डाटा है जो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। देखिए अब मैं इसको, मैंने अभी जस्ट pen drive इंस्टॉल की है। देखिए इसमें डाटा दिखाई दे रहा है, गाने कल के एक फोल्डर है, फोल्डर के अंदर जो है वो सॉन्ग्स मैंने रखे हुए हैं।
अब मैं इसको आपके सामने देखिए डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ से मैंने डिलीट कर दिया। अब जो है pen drive एम्प्टी हो गई है, हमारी pen drive खाली हो गई है। अब देखिए इस सॉफ्टवेयर को मैं रन करने जा रहा हूँ, जो मैंने अभी डिलीट किया डाटा, इसको हम रिकवर करेंगे। नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद देखिए ये आपको पूछेगा कि आपको पिक्चर्स करनी है, सॉन्ग्स करने हैं, वीडियोस करने हैं, क्या करने हैं, तो आप इसको ऑल फाइल्स पे रखिए। ऑल फाइल्स रखने के बाद नेक्स्ट कीजिए। नेक्स्ट करने के बाद देखिए अब इसमें बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। हमें कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जो इसका पाथ होगा। अब ये हमारा जी ड्राइव पे है, तो जी ड्राइव को हम सिलेक्ट कर रहे हैं, जो हमारी pen drive है ये, जहां से हम जिसका डाटा जो है रिकवर करना है। तो जी ड्राइव को हमने सिलेक्ट कर लिया है। अब जी ड्राइव को सिलेक्ट करने के बाद आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद इसको नेक्स्ट कीजिए। नेक्स्ट फिर से एक बार आपको करना है और उसके बाद देखिए ये इसको जो है वो अपना डाटा को रिकवरी का प्रोसेस जो है शुरू कर देगा। तो फ्रेंड्स ये जो प्रोसेस है ये मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ क्योंकि ये डिपेंड करेगा कि आपके pen drive या फिर आप जिस भी सोर्स से अपना डाटा रिकवर कर रहे हैं उसमें कितना डाटा है। मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है इसलिए ये कम टाइम ले रहा है। जितना ज़्यादा आपका रिकवरी का डाटा होगा ये उतना ज़्यादा टाइम लेगा। देखिए अब ये फाइल्स दिखा रहा है कि ये वाली फाइल्स इससे deleted हुई हैं, आपको कौन सी रिकवर करनी है। आप इनको सिलेक्ट करके भी रिकवर कर सकते हो, सिलेक्ट ऑल करके भी कर सकते हो। मैं सिलेक्ट ऑल करके इनको रिकवर कर रहा हूँ। अब देखिए मैंने इनको सिलेक्ट कर लिया। अब ये मुझसे पूछ रहा है किस लोकेशन पे आपने इसको सेव करना है, तो मैं दोबारा से इसको जी ड्राइव में ही सेव कर रहा हूँ, उसी pen drive में सेव कर रहा हूँ जहाँ से ये डिलीट हुई थी। तो ऑटोमेटिकली जब ये अपना प्रोसेस पूरा ले लेगा तो उस pen drive को हम ओपन करके देखेंगे तो ये वाला जो डाटा वो है वहाँ पे पहुँच चुका होगा। तो ये एक सिंपल सा प्रोसेस है जिससे हम अपना डाटा रिकवर कर सकते हैं। अब देखिए जब ये प्रोसेस पूरा हो जाएगा हंड्रेड परसेंट तक तो हम इस pen drive को ओपन करेंगे और आपको एक एक फाइल जो है ये दोबारा से रिस्टोर होके उस फोल्डर में दिखाई देगी जो हमने सेविंग लोकेशन दी थी। मैं इसमें pen drive की ही सेविंग लोकेशन दे रहा हूँ जहाँ से ये डाटा डिलीट हुआ था। आप चाहें तो इसको किसी ड्राइव में भी सेव कर सकते हैं, डेस्कटॉप पे भी सेव कर सकते हैं, या कोई नया फोल्डर बना लीजिए जैसा कि आपको अच्छा लगता हो, आप इसको वहाँ पे भी सेव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रोसेस को एक एक करके आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा ताकि आप इसमें कुछ मिस ना करें। अगर आप इसमें एक भी प्रोसेस मिस करोगे, एक भी स्टेप मिस कर जाओगे तो आपका जो है वो डाटा रिकवर नहीं होगा। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, जो मैंने रिकूबा सॉफ्टवेयर बताया वो फाइल हिप्पो डॉट कॉम से ही डाउनलोड कीजिएगा। उसमें से आपको ये फ़ायदा होगा कि वो आपको कहीं और दूसरी या तीसरी साइट पे डाइवर्ट नहीं करेगा, डायरेक्ट आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाएगा जो हरे बटन से मैंने आपको दिखाया था, आप वहां से डाउनलोड करके इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अब ये प्रोसेस जो है मेरा पूरा होने ही वाला है। अब ये जब प्रोसेस पूरा हो जाएगा तो अब मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए ये प्रोसेस पूरा हो चुका है।
अब हम इसको सिंपली ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये जो है वो pen drive में ऑटोमेटिकली सेव हो गया, क्योंकि मैंने जो इसको लोकेशन दी थी वो मैंने pen drive की ही दी थी, जी ड्राइव दी थी, जहाँ से ये डाटा जो है हमारा lost हुआ था। तो आप अपने हिसाब से जो भी लोकेशन में दे के इसको सेव कर सकते हैं। अब सेव करने के बाद हम इसको खोल के देखेंगे, एक एक फाइल जो है हमारी वहाँ पे स्टोर होगी। देखिए अब मैं इसको यहाँ से सिंपली ओके कर दूंगा और यहाँ से इसको क्लोज करके अब मैं इसको जी ड्राइव को ओपन करने जा रहा हूँ। ये देखिए मैंने इसको क्लोज कर दिया। इस सारे प्रोसेस को आप क्लोज कर दीजिए क्योंकि प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। देखिए जी ड्राइव में अब ये सारे जो हमारा डाटा सॉन्ग्स मैंने वहाँ से डिलीट किए थे वो आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये एक सिंपल सा प्रोसेस है जिससे हम अपना lost डाटा या एक्सीडेंटली deleted डाटा जो है वो रिकवर कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये तो था आज का वीडियो जिसमें हमने सीखा कि हम अपने pen drive या फिर किसी भी ड्राइव से अपने lost डाटा या एक्सीडेंटली deleted डाटा को रिकवर कैसे कर सकते हैं एक सिंपल से सॉफ्टवेयर के माध्यम से, वो भी बिल्कुल फ्री। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।